नमस्कार, Siyasi Nukta With Mukta में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह। दिल्ली की सातों लोकसभा सीटों पर पच्चीस मई को वोटिंग है, लेकिन इन सबसे ज्यादा हॉट सीट नॉर्थ-ईस्ट को माना जा रहा है। बीजेपी के मनोज तिवारी और कांग्रेस आम आदमी पार्टी के kanhaiya kumar ने मुकाबले को बेहद हॉट बना दिया है। इस सीट को जीतने की अहमियत इसी से समझ सकते हैं कि यहां मनोज तिवारी के लिए खुद पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह तो kanhaiya kumar के लिए राहुल गांधी और अरविंद केजरीवाल प्रचार में पूरी ताकत झोंक रहे हैं। मनोज तिवारी यहां से Hat Trick लगा पाएंगे या kanhaiya kumar परचम फहराएंगे, देखिए हमारी ये रिपोर्ट। जो अरविंद केजरीवाल कभी कांग्रेस को पानी पी पी कर कोसते थे, वही केजरीवाल आजकल दिल्ली में कांग्रेस उम्मीदवार kanhaiya kumar के लिए दिन रात एक किए हुए हैं। जेल से अंतरिम जमानत मिलने के बाद केजरीवाल सबसे ज्यादा ताकत North-ईस्ट Delhi पर लगा रहे हैं। North-ईस्ट Delhi के भजनपुरा, बुराड़ी, बाबरपुर, तिमारपुर में सभाएं कर रहे हैं। कभी नुक्कड़ रैलियां करते हैं तो कभी खुली गाड़ी पर चढ़कर रोड शोज करते हैं। भजनपुरा की रैली में तो उन्होंने मनोज तिवारी को रिंकिया के पापा कहकर संबोधित किया और प्रधानमंत्री मोदी को थानेदार जैसी संज्ञाएं दे डाली।
आपके ऊपर है, देख लो, आपके ऊपर है। अगर आपने कमल का बटन दबा दिया तो मेरे को जेल जाना पड़ेगा, और यहां से आप लोग हाथ का बटन दबा दोगे, पंजे का दबा दोगे, तो मेरे को जेल नहीं जाना पड़ेगा। आप देख लेना, इन्होंने इतनी गुंडागर्दी मचा रखी है। इन्होंने मनीष सिसोदिया को जेल में डाल दिया, केजरीवाल को जेल में डाल दिया, सत्येंद्र जैन को जेल में डाल दिया, संजय सिंह को जेल में डाल दिया, परसों मेरे पी ए को भी जेल में डाल दिया। अब कह रहे हैं आतिशी को भी जेल में डालेंगे, सौरभ भारद्वाज को भी जेल में डालेंगे। अरे हमने प्रधानमंत्री बनाया था, थानेदार बनाया था।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने North-ईस्ट Delhi को जीतना नाक का सवाल बना लिया है। बीजेपी उम्मीदवार मनोज तिवारी भी केजरीवाल को उन्हीं की भाषा में जवाब दे रहे हैं। रिंकिया के पापा वाले केजरीवाल के बयान पर मनोज तिवारी बेहद गुस्से में हैं। मनोज तिवारी कह रहे हैं कि ये देश की बेटियों का अपमान है। स्वाति मालीवाल प्रकरण का हवाला देते हुए मनोज तिवारी कह रहे हैं कि जो केजरीवाल और उनकी पार्टी एक बेटी को अपने ड्राइंग रूम में पिटवाती है, वो बेटियों के नाम पर वोट मांगने की हकदार नहीं है।
देखिए, आज अरविंद केजरीवाल एक महिला को पीटने वाले को बचाने के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आज ये दिन आ गए अरविंद केजरीवाल के। आज निर्भया की आत्मा भी रो रही होगी कि जिन लोगों ने कसम लिए थे कि हम महिलाओं की रक्षा के लिए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए आगे आएंगे, काम करेंगे, वो महिलाओं को पीटने का अधिकार चाहते हैं, महिलाओं को पीटने वालों को बचाने के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। Shame on Kejriwal.
North east Delhi में केजरीवाल जनता से भावुक अपील कर रहे हैं। ये दुहाई दे रहे हैं कि जनता ने उनको वोट दिया तो उन्हें फिर से जेल नहीं जाना पड़ेगा। दिल्ली में वैसे तो सभी सात सीटों पर पच्चीस मई को वोट डाले जाने वाले हैं, लेकिन North-ईस्ट दिल्ली में कुछ ऐसा हो रहा है जो दिल्ली की बाकी सीटों पर नहीं। North-ईस्ट दिल्ली की सियासी हलचल पर सोशल मीडिया रंगा पड़ा है। सोशल मीडिया पर manoj tiwari और kanhaiya kumar के खेमे युद्ध लड़ रहे हैं। हाई वोल्टेज चुनाव प्रचार में तब नया मोड़ आ गया जब पिछले हफ्ते एक रैली के दौरान kanhaiya kumar की पिटाई हो गई। kanhaiya kumar को थप्पड़ मारने का आरोप एक बीजेपी कार्यकर्ता पर लगा है। kanhaiya kumar ने इसे भी प्रचार में इस्तेमाल कर लिया।
मन, manoj tiwari जी के लिए उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता कह रही है, उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता कह रही है कि दस साल में manoj tiwari जी दिखाई नहीं दिए, दस साल में मनोज manoj tiwari जी ने इस क्षेत्र के लिए कोई काम नहीं किया और वो कह रहे हैं कि काम नहीं करने वाले सांसद को इस बार बदलेंगे, उत्तर पूर्वी दिल्ली में बदलाव होगा।
manoj tiwari दिल्ली की सातों सीटों में बीजेपी के एकमात्र उम्मीदवार हैं जिन्हें पार्टी ने तीसरी बार मौका दिया है। दिल्ली की बाकी छह लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवार बदल दिए गए हैं, लेकिन manoj tiwari पर बीजेपी ने फिर से भरोसा जताया है। North-ईस्ट दिल्ली में मुकाबला पूर्वांचली बनाम पूर्वांचली है। गायक अभिनेता बनाम छात्र नेता है। जे एन यू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष kanhaiya kumar अच्छे वक्ता माने जाते हैं। उन्होंने उत्तर पूर्वी दिल्ली की लड़ाई को रोचक बना दिया है। चुनाव शुरू होने के वक्त यहां एक तरफा माहौल दिख रहा था, लेकिन अब चुनाव कांटे का दिख रहा है। इस इलाके में कांग्रेस से ज्यादा आम आदमी पार्टी की ताकत मौजूद है। कहा जाता है कि इसी इलाके ने आम आदमी पार्टी को दिल्ली की सत्ता तक पहुंचाया था, लेकिन कांग्रेस से समझौते के बाद केजरीवाल की पार्टी को यह सीट कांग्रेस के लिए छोड़नी पड़ी। इससे कांग्रेस में अंदरूनी कलह इतनी बढ़ी कि दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए। अरविंदर सिंह लवली खुद इस सीट से टिकट पाने की कोशिश कर रहे थे। North-ईस्ट दिल्ली को पिछले दस साल से बीजेपी ने अपना गढ़ बना लिया है। manoj tiwari की Hat Trick की संभावनाओं को देखते हुए ही पार्टी ने उन पर भरोसा जताया है। manoj tiwari दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में इस सीट पर शीला दीक्षित जैसे दिग्गज नेता को भी हरा चुके हैं। हालांकि पिछले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अलग अलग चुनाव लड़ रहे थे। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के manoj tiwari ने कांग्रेस के दिग्गज नेता और दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित को तीन लाख से ज्यादा वोटों से हराया था। manoj tiwari को दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में कुल सात लाख सत्तासी हजार सात सौ निन्यानवे वोट मिले थे। उस समय आम आदमी पार्टी से दिलीप पांडे चुनाव लड़े थे।
पांडे को एक लाख नब्बे हजार आठ सौ छप्पन वोट मिले थे, जबकि कांग्रेस उम्मीदवार शीला दीक्षित चार लाख इक्कीस हजार छह सौ संतानवे वोट पाकर दूसरे स्थान पर रही थीं। इस बार कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन है। अगर दोनों पार्टियों का वोट बैंक एकजुट हो जाता है तो manoj tiwari के सामने चुनौती खड़ी हो सकती है। उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा क्षेत्र दिल्ली का सबसे घनी आबादी वाला इलाका है। यहाँ चौबीस लाख से अधिक मतदाता हैं और इनमें सबसे अधिक तादाद पूर्वांचल और उत्तराखंड के लोगों की है। पूर्वी दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में विधानसभा की दस सीटें आती हैं। बुराड़ी, तिमारपुर, सीमापुरी, रोहतास नगर, सीलमपुर, गोंडा, बाबरपुर, गोकलपुर, मुस्तफाबाद और करावल नगर। आम आदमी पार्टी के जनसमर्थन वाली इन विधानसभाओं ने North-ईस्ट Delhi के चुनावी समीकरण को काफी दिलचस्प बना दिया है। नई दिल्ली और दक्षिणी दिल्ली के मुकाबले इस इलाके में गरीब मतदाताओं की तादाद काफी ज्यादा है। कांग्रेस ने kanhaiya kumar पर इसलिए भी दांव लगाया है क्योंकि उनके भाषणों में ज्यादातर गरीबों, मजदूरों और महिलाओं की बात होती है। सोशल मीडिया में North-ईस्ट Delhi की सियासी जंग को कभी बिहारी बनाम बिहारी कहा जा रहा है तो कभी तिवारी बनाम असली क्रांतिकारी। जनता किस पर एतबार करती है इसका पता चार जून को चलेगा। पच्चीस मई को दिल्ली में वोटिंग है। आप जिसको चाहें उसको वोट डालें, लेकिन हमारी आपसे गुजारिश है कि पच्चीस मई को वोट जरूर डालें। तो सियासी नुक्ता विद मुक्ता में आज के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.